ओके, तो आज की वीडियो में हमारे पास है vivo V30 series के V30 और V30 Pro दो स्मार्टफोन। जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। तो ये मेरे पास V30 और ये है V30 Pro। हम लोग बात करने वाले इस वीडियो में V30 Pro के बारे में। अच्छा, एक चीज देखा मैंने, इस बार V series में ZEISS कोलैबोरेशन देखने को मिलेगा। V30 Pro में है, 30 में नहीं। पहले ये एक्स सीरीज में होता था। फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं क्या कैसे दिया हुआ है। By the way let me clear, ये वीडियो वीवो के साथ कोलैबोरेशन में बन रही है। तो ये हमारे पास बॉक्स, स्मार्टफोन, इसकी बात अभी करते हैं। और यहाँ पर वीवो का फोन है, सब कुछ मिलने वाला है बॉक्स में। हमारे पास ये एक ट्रांसपेरेंट बैक कवर है, यूजर मैनुअल के साथ type A to type C cable है, सिम इजेक्टर पिन, और ये हमारे पास चार्जर है। 80 वोट का सुपर फास्ट चार्जर मिल जाएगा। तो ये सारा कुछ बॉक्स में है। और ये रहा हमारे पास फोन, बाहर कर लिया जाए। ओके, तो एज you know Vivo का we series phone है, डिजाइन, स्लिमनेस, इन सबको खासकर ध्यान रखा जाता है। पिछली सीरीज में 4600 mAh battery था, लेकिन V30 Pro में 5000 mAh battery है। तो बड़ी battery के साथ भी यहाँ पर ना ये फोन स्लिम है। 188 ग्राम का फोन है। इनफैक्ट 5000 mAh battery के साथ ये वीवो का स्लिमेस्ट फोन है। मेरे पास जो कलर है इसका नाम है क्लासिक ब्लैक, एक और कलर भी आएगा इसका। और ये जो मेरे पास क्लासिक ब्लैक है, अगर आप देखेंगे मैट फिनिश के साथ है पूरा फोन, तो फिंगरप्रिंट के निशान नहीं आएंगे। और जो फ्रेम है ये प्लास्टिक यानी कि पॉलीकार्बोनेट है, लेकिन फिनिशिंग अच्छी दे रखी है इसकी। ओवरऑल डिजाइन की बात करें तो यस, ये एक प्रीमियम डिजाइन के साथ आता है। बैक साइड यहाँ पे एजी ग्लास है। और जो आप ये कैमरा डिजाइन देख रहे हो, दो स्क्वायर दिखेंगे, ऊपर कैमरा है जिसकी बात अभी करेंगे। नीचे जो आप देख रहे हो ना, यहाँ फ्लैश है और चारों तरफ ऑरा लाइट है। और ये लाइट टेम्परेचर को कम या ज्यादा करके आप कलर चेंज कर सकते हो। कैमरा की बात अभी करेंगे। बाकी यहाँ पर जो स्पीकर है, लेकिन we series में ये सिंगल स्पीकर ही था पहले भी, अभी भी सिंगल स्पीकर ही है। नॉर्मल आउटपुट है। I wish ये डुअल स्पीकर के साथ आए। बाकी यहाँ पे फिजिकली आप डुअल सिम यानी कि दो सिम लगा सकते हो। Dual band wifi five, I P fifty four splash resistant है, एट फाइव जी के बैंड मिलते हैं, four G plus carrier aggregation भी है। और ये जो यूएसबी जनरेशन है ना, ये टू पॉइंट ओ है। बाकी अगर आप फ्रंट में देखते हैं तो ये कर्व Display के साथ आता है। 6.78 इंच की ये एक 1.5 के यानी कि फुल एच डी प्लस से ज्यादा रेजोल्यूशन की कर्व Display है। ये 120 हर्ट्ज के साथ आता है, Amoled display है और 10 बिट पैनल है। कलर्स अच्छे आते हैं, Display ब्राइट फील होती है। और इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है जिसकी स्पीड आपको ठीक मिल जाएगी। ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर है ये। एच डी आर टेन का सपोर्ट मिल जाएगा। नेटफ्लिक्स में भी शो कर रहा है, वीडियो प्लेबैक स्मूथ है। 2800 निट्स तक की इसकी पीक ब्राइटनेस है, 1200 निट्स इसका हाई ब्राइटनेस मोड है। और ये टाइम है हमारे इंटीग्रेशन का। मेरी इस वीडियो को देखिए ज्यादा डिटेल के लिए अगर ब्राइटनेस नीट समझना है। एक्चुअली मैं चाहता हूँ दोस्तों उस वीडियो पे जितने व्यूज आए उतना अच्छा है, आपकी नॉलेज बढ़ेगी, मेरे वीडियो का व्यूज बढ़ेगा। अब वापस आते हैं फोन के ऊपर। फोन के ऊपर नहीं, मतलब फोन के बारे में। तो यहाँ पर जो Display है ना आपकी, वैसे Display काफी ब्राइट फील होती है। Display प्रोटेक्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा शॉर्ट सेंसेशन अल्फा। और अब इसके कैमरा Performance की बात करेंगे। सबसे पहले अगर Performance की बात करें, dimensity 8200 processor है, L P D D R five रैम है, यूएफएस 3.1 स्टोरेज है। अंतुतु स्कोर ऑलमोस्ट 1 मिलियन के आसपास है। एंड्रॉइड 14 के साथ आएगा, फनटच ओएस 14 होगा, वीवो का फोन है। इन फ्यूचर तीन साल का इसको एंड्रॉइड अपडेट, चार साल का सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा। और जब मैंने फर्स्ट टाइम इसको बूट किया, यहाँ पर मुझे कोई फालतू बहुत ज्यादा एप्लीकेशन थर्ड पार्टी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिले। कुछ ही एप्लीकेशन से अनइंस्टॉल कर सकते हैं। हॉट ऐप, हॉट गेम यहाँ पे नहीं दे रखा, डिसेबल होके आता है पहले से। आप चाहे तो इनेबल कर सकते हैं, करिएगा मत। और मैं यहाँ पे चेक कर रहा था, जैसे 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है ना, ये तीनों ऑप्शन मिलेंगे, स्मार्ट स्विच, 120 हर्ट्ज और 60 का। स्मार्ट स्विच में मैंने नोटिस किया ना, ये एप्लीकेशन है ना जो मोस्टली 60 टू 90 पे ही शो करता है, 90 हर्ट्ज से ऊपर नहीं जाता। आई थिंक इसको Software अपडेट से फिक्स किया जा सकता है। अदरवाइज जैसे हाई रिफ्रेश रेट पे मैंने सेट कर दिया तो यहाँ दिक्कत नहीं है, यहाँ 120 हर्ट्ज हमें एप्लीकेशन में भी सपोर्ट मिल रहा है, मोस्टली एप्लीकेशन ऑप्टिमाइज्ड है, और कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन अगर है तो उसको आप 120 हर्ट्ज पे फोर्स भी कर सकते हो। बाकी इनका डायलर भी मिल जाएगा, तो आप बिना अनाउंसमेंट कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और फनटच ओएस 14 में ये साइड में टास्क बार ऐड हो चुका है। और अगर बात करें Performance की, फोन स्मूथ लगेगा, यूएफएस 3.1 है, 1 मिलियन के आसपास स्कोर भी आ रहा है। ये processor हमने पहले भी टेस्ट किया था, तो इजीली सारे काम कर सकता है। आप Gaming भी कर सकते हो। स्पेशली ये Gaming के टारगेट नहीं करते, हालांकि कैपेबल है, हार्डवेयर कैपेबल है, लेकिन अगर जिसको ज्यादा Gaming करनी है फिर इन्हीं का सब ब्रांड आईकू ज्यादा बेटर Gaming पे फोकस करता है। बाकी आप कैजुअल अच्छी Gaming कर सकते हैं इसमें, लेकिन सेम टाइम ये जो बहुत ज्यादा अच्छे टारगेट करता है वो है Camera, फोटोज के मामले में बहुत ज्यादा। और इस पर मैं आपको डिटेल में बताना चाहूंगा। सबसे पहले मेगापिक्सल की बात करें अगर, तीन कैमरे पीछे है, एक सेल्फी, चारों फिफ्टी मेगापिक्सल के हैं। ऐसे वैसे होना चाहिए, कोई पूछे कितने मेगापिक्सल है, भाई सारे पचास मेगापिक्सल है। खैर यहाँ पे 50 मेगापिक्सल मेन Camera है, सोनी का सेंसर है, OIS मिलेगा यहाँ। 50 मेगापिक्सल 2x portrait lens है, और ये आपका 2x जूम करने के भी काम आएगा और डिजिटल जूम भी करेगा। अभी दिखाते हैं फोटोज। 50 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड है और 50 मेगापिक्सल की सेल्फी है। आपको पता है ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मिलता है, बट ऑफलाइन ब्रांड है, और जहां पे मैक्सिमम यूजर सब फोटो एडिट करना नहीं जानते, तो ये लोग क्या करते हैं, दुनिया भर के ऑप्शन देते हैं कैमरे के अंदर। जस्ट लाइक पोर्ट्रेट फोटो जो कि हम अक्सर क्लिक करते हैं, छह डिफरेंट टाइप के पोर्ट्रेट स्टाइल मिल जाएंगे और अलग अलग ऑप्शन है। जो बैकग्राउंड में ब्लर आता है ना, उसमें अलग अलग इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। सिनेमैटिक पोर्ट्रेट का ऑप्शन भी है, तो ये वाइड पोर्ट्रेट क्लिक करेगा, या फिर सिने फ्लेयर वाला ऑप्शन है, तो अगर आपके पीछे कोई लाइट है, उन लाइट को अलग अलग फ्लेयर बना के आपको पोर्ट्रेट फोटो देता है। तो ये ऑप्शन यूज करिए, चाहे नॉर्मल पोर्ट्रेट, ये मैंने काफी सारे क्लिक करके देखे, आप देख सकते हो अलग अलग लाइट कंडीशन की। पोर्ट्रेट मोड ऑलवेज अट्रैक्टिव आएगा आपका, क्लिक किया शेयर किया, उस टाइप की पोर्ट्रेट फोटो देता है। एज डिटेक्शन भी अच्छा है। सेम टाइम बात करते हैं मेन Camera या अल्ट्रा वाइड एंगल जो फोटोज आती है उसकी, तो ये फोटो मेन Camera है, ये अल्ट्रा वाइड है। जूम भी चेक कराता हूँ, ये अल्ट्रा वाइड है, ये मेन है, ये टू एक्स फोटो है और ये फोर एक्स डिजिटल जूम, काफी यूजुअल फोटोज आ जाती है फोर एक्स तक। बाकी ये टेन एक्स है और आप मैक्सिमम डिजिटली ट्वेंटी एक्स तक जूम कर सकते हैं। बाय द वे यहाँ पे जब आप फोटो क्लिक करते हैं तीन मोड मिलते हैं, विविड मोड है, टेक्सचर्ड मोड है, जाइज नेचुरल है। तो जाइज नेचुरल काफी नेचुरल के नजदीक जाने की कोशिश करता है कलर, जैसा आपको पसंद हो सेट कर सकते हैं। और अगर फोटोज की बात करें तो ये मेन Camera और जो अल्ट्रा वाइड एंगल Camera है, अलग अलग फोटोज दिखा दे रहा हूँ मैं आपको, अलग अलग लाइट कंडीशन की, आर्टिफिशियल है, लो लाइट है, डे लाइट है, तो आप देख सकते हैं फोटोज अच्छी आ रही हैं। तो डायनेमिक रेंज, डिटेल्स, ये सब अच्छे से बैलेंस कर लेता है। बाकी अगर वीडियो क्वालिटी की बात करें 4K 60 F तक आप मैक्सिमम वीडियो क्वालिटी शूट कर सकते हो। इनफैक्ट सेल्फी में भी इस बार इन्होंने 4K 60 FPS दे रखा है। बाकी अगर आपको फ्रंट कैमरा बैक कैमरा में लेंस स्विच करना है तो 4K 30 FPS पे स्विच कर सकते हो। देखो सिंपल सी बात है, फोटोज काफी अट्रैक्टिव आती है। वीडियो को मैं डिसेंट बोलना चाहूंगा, हाँ, लेकिन वीडियो में भी कई ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि 1080p क्वालिटी पे आप सिनेमैटिक वीडियो बोके का ऑप्शन भी मिल जाएगा, तो अगर आपके पीछे लाइट वगैरह है तो वो काफी अट्रैक्टिव लग सकता है आपको। और अब बात कर लेते हैं इसके जो ये पीछे लाइट दे रखी है ना अलग से, कॉर्नर में तो फ्लैश है लेकिन उसके चारों तरफ इसे ऑरा लाइट बोला जाता है। कैमरा में ऑप्शन है, आप टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं, ये वार्म टू कूल की तरफ शिफ्ट होता है। ये आपका नॉर्मल फोटो में भी काम करता है, पोर्ट्रेट फोटो में भी काम करता है। तो with aura light, without aura light, ये मैंने आपको डिफरेंस भी दिखा दिया। तो स्किन टोन बेटर आ जाएंगे आपके, स्मार्टली टेम्परेचर को मैनेज कर लेता है। सेल्फी की बात तो रही गई, फोटोज की तीन ऑप्शन मिलते हैं। आप ज्यादा वाइड सेल्फी ले सकते हो 0.8x पे, फिर 1x भी है, थोड़ा जूम हो जाएगा, 2x पे और जूम हो जाएगा, यानी कि आप ग्रुप सेल्फी भी आसानी से ले सकते हो, हमने ट्राई किया हुआ है। इनफैक्ट पोर्ट्रेट मोड में ये अपना आई ऑटो फोकस यूज करके तीन चार लोग भी है ना, तो उनको आसानी से डिटेक्ट कर लेता है पोर्ट्रेट फोटो में भी। और ये तीनों जूम ऑप्शन पोर्ट्रेट में भी मिलेगा, नॉर्मल में भी मिलेगा। ओवरऑल बात करें V29 Pro का फोटोज क्वालिटी बहुत अच्छी आती थी, कैमरा अच्छा था, इसके साथ भी वही बात अप्लाई हो रही है भाई। फोटोज अगर आप फोटो क्लिक करते हो, अलग अलग ऑप्शन ट्राई करते हो, खेलना चाहते हो फोटोज के साथ डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन के साथ, काफी अच्छा टारगेट करता है ऐसे यूजर को। याद रखिएगा ये एक ऑफलाइन फोन है, ऑनलाइन भी मिलता है, ऑफलाइन भी मिलता है, तो आप खुद भी ऑफलाइन में शॉप पे जाके इसकी फोटोज की क्वालिटी चेक कर सकते हो। ये काफी अंडररेटेड फीचर है ऑफलाइन फोन का। हमने जो कहा वो ऑप्शन आप डायरेक्ट चेक कर सकते हो बाय करने से पहले। प्राइस क्या होगा इसका, दो वेरिएंट में मिलेगा, eight G B RAM two fifty six G B storage और twelve G B RAM five one two G B storage के साथ। सेल डेट है फोर्टीन ऑफ मार्च। प्राइस इसका शुरू होगा forty one triple nine rupees से। आपको इस पे कार्ड डिस्काउंट भी मिलेगा, अलग अलग ऑफर भी मिलेंगे। आपको कैसा लगा ये phone? As usual design and camera centric जो ये फोन होते हैं उन्हें ज्यादा टारगेट करता है। एंड आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।